हालो फ्रेंड्स वेलकम टू माई चानल आज इस वीडियो में हम जानेंगे कि हम करी लीफ को कैसे बिना फ्रिज के लॉंग टाइम के लिए स्टोर कर सकते हैं तो यहां पर सबसे पहले हम जो करी लीफ है इसको इसकी स्टैम से अलग करेंगे उसके बाद हमें इनको अच्छे से वाश करना है ताकि इन पर जितनी भी dust है वो remove हो जाए तो curry leaves को हमने अच्छे से वाश कर लिया है अब हम इसको पानी से निकाल लेंगे और इसके बाद हमें इसको सुखाना है तो किसी भी कपड़े के ऊपर आप इसको फैला दें ताकि जो इसका पानी है वो सूख जाए अब तीन से चार गिंटे हो चुके हैं और जो करी पता है उसमें जो एक्स्ट्रा पानी है वो सूख चुका है उसके बाद मैंने एक ट्रे में किचन टावल बिछाया है और उसके उपर इन करी लीव्स को फैला दिया है और दो से तीन दिन तक इनको मैं ऐसे ही छोड़ दूँगी ताकि ये सूख जाए अगर हमें जल्दी हो इनको सुखाने की तो रोज हम इनको दूप में रखेंगे लेकिन उपर नापकिन से इसको कवर कर देंगे ताकि किसी भी तरह की जो डस्ट है वो इन पर ना जाए हम चाहें तो इनको ऐसी रख सकते हैं तीन चार दिन लगेंगे सूखने में जल्दी हो तो दूप में रख दें जल्दी सूख जाएंगे अब यह देखिए तीन चार दिन हो चुके हैं और यह कैसे सूप चुके हैं तो अब बारी आती है इनको स्टोर करने की तो किसी भी एर टाइट कंटेनर में डाल कर आप इनको स्टोर करें आप चाहें तो इन करी लीव्स को पाउडर बना कर भी स्टोर कर सकते हैं बस जो हमने पत्ते सुखाए हैं तीन चार दिन तक इनको मिक्सी में डाल कर अच्छे से पीसना है और एक पाउडर रेडी हो जाएगा तो इस पाउडर को आप किसी भी एर टाइट कंटेनर में डाल कर स्टोर कर सकते हैं तो यह देखिए पीसने के बाद यह पाउडर रेडी हो चुका है जो यह पाउडर रेडी होता है यह मोस्टली हम यूज करते हैं हेर पैक बनाने में और हेर ओल बनाने में तो करी लीव का अगर आपको हेर पैक बनाना है तो आप इस पाउडर को फ्रिच्च के